सब्सक्राइब अधा 24-7 एंड प्रेस्टी बेल आइकन गुड मॉर्णिंग फ्रेंड स्वागत आपका एससे यह डपर मैं आपके साथ हाजी रूहाँ आज टू दा पॉइंट में टू दा पॉइंट में हम लोग वैसे टॉपिक्स को देखते एक छोटे टॉपिक्स को देख पॉइंट्य है इसमें हम लोग अभी तक हम लोग ने आई के बारे में देखा है फिर हम लोग ने मीधन के बारे में देखा इसीतरह छोटे छोटे टॉपिक से और उससे रिलेटेड जो फैक्ट जो की direct एक्जाम में पूछे जाते हैं उसके हम लोग यहां पर चर्चा करते हैं तो आज का जो हमारा topic है दोस्तों आज आप लोगों के comment में देखता हूं और उससे मैं comment से स सलेक्ट करता हुए तो आज का जो हमारा टापिक है वो है उसी पर में वीडियो बनाता रहूँगा थाक प्रशन प्रश्ण पूचा जाता है की जो जक्रास का डिफन ढिपरेंड डिफरेंड ब्रश्ण अरश्ण क्या खो कि या यहां से कम पोजीशन पूछा जाता है कि कांच का गदो चुम पोजीशन है है कैसा होता 15 से 20 प्रस्ट पूछे जाता है जाम में 20 के रचतके यह ऊसपास तो आज की की चर्चा करेए इस ग्लास की इंदर ग्लास का मतलब उता है दोस्तो कांच और एक्च्वल जो कांच होता है ना कांच कुछ इसी प्रकार का दिखता है यह जो होता है ना कांच जो होता है रौ जो ग्लास होता है वो इसी तरीके का दिखता है और इसी से हम लोग उसे seat में अलग-अलग form में क्या करता है change करता है इसी से ठीक है तो देखते हैं आज glass के अंदर के हम लोग important facts को आज का जो सबसे पहला fact हमारा glass के बारे में तो यहाँ पर देखिए जो glass है सबसे पहला glass बना किस से होता है glass में three man materials होता है man components होता है सबसे पहला component होता है इसका sand यानि जिसे हम लोग normally बालू बोलता है लेकिन sand का जो होता है actual में sand क्या होता है si o2 या जिसे हम लोग क्या बोलता है silicon dioxide कई बार दोस्तों ऐसे भी प्रशन पूछा जाता है what is formula of sand या फिर silicon dioxide को और क्या कहा जाता है या बालू का रासाइनिक नाम क्या है ऐसे भी प्रशन पूछा जाता है sand का formula क्या है ऐसे भी प्रशन पूछा जाता है तो ये चीज़ आप याद रखेंगे सबसे पहला जो होता है सेंड होता है दूसरी बात करें तो यहाँ पर क्या होता है lime stone सोडियम कार्बोनेट के बारे में पता है को इसे क्या कहा जाता है इसे washing soda भी कहते है इसे हम लोग क्या बोलते है washing soda चाह जाता है sodium carbonate को जबकि आने हCOO 3 जो इसे हम लोग क्या बोलता है दोस्तो इसे sodium by carbonate कहते है और इसे कहा जाता है baking soda यह सारे fact भी आप याद रखेंगे काफी important facts न है यानि कांच का हमारा composition था जिसमें ये तीन चीज़ें होती है आपने इसे याद रखना है अब हम लोग चलते हैं अगले facts के उपर तो अगला fact याद रखेंगे कई बार पूछा जाता है सबसे पहले glass जो है कहां पर manufacture किया गया था सबसे पहले glass को कहां पर बनाया गया था दोस दोस्तो पेपर कहां से सुरुवात हुई थी कागज कागज की सुरुवात हुई थी चीन से हैना कहां से हुई थी चीन से सुरुवात हुई थी और जो कागज बना होता है दोस्तों ये किस से बना होता है सैलूलोज से बना होता है ये भी आपको पता है लेकिन कई बार आप प्रश्व होता है यहां पर यह जो बना होता है तो सोडियम सीलिकेट से और सोडियम सीलिकेट को जब हीट करता है किसे सोडियम कारबुनेट और सीलिका के साथ तो यह हमारा बनता है water glass यानि कि देखिए यह sodium carbonate और silica को गर्म करके sodium silicate के yogic से निर्मित होता है कई बार पूछा जाता है कि water glass किस से बना होता है तो याद रखेंगे sodium carbonate और silica को जब गर्म करते हैं तो वो बनाता है Na2SiO3 तो यही होता हमारा water glass और यह जो water glass होता है यह पानी में यानि water में क्या होता है दोस्तो जो बना होता है दोस्तों याद रखेंगे sodium carbonate calcium carbonate और silica से मिलकर इस यूज़ इन मेकिंग ट्यूब लाइट को बनाने में यूज़ किया जाता है ट्यूब लाइट को बनाने में जो बॉटल्स होते हैं बॉटल्स को बनाने में और जो लैबरेटरी के जो एक्विपमेंट होता है जो लैब में जो एक्विपमेंट यूज़ करते हैं उसको ब काच से बना होता है त्यूब लाइट दोस्तों याद रखेंगे किस काच से बना होता है सोडा ग्लास या सोडा काच से मिलकर बना होता है आपने याद रखनी है कई बार पुछा जाता है बॉटल जो होता है यहां पर मैंने यह बॉटल बनाया हुआ है और यहां पर यह है जिए इस से सोड़ा ग्लास से बिलाइट होती है यह दोस्तों कॉन सी घैस भरी जाती है यादा रखेंगे इस किसका बड़ा जाता है एच ची या पारा का वैपर भडाया जाता है इसमें neon और argon gas इसमें बरते हैं किसके अंदर तो mercury या tube light के अंदर clear point और यह जो देख रहा है पूरे जो chemical laboratory में जो equipment बने होते हैं यह सारे equipment जो काच के बने होते हैं वो भी किससे इसी soda glass से बने होते हैं आपने याद रखनी है अगले मुद्दे पर चलता है दोस्तों अगला म बना होता है वो potassium carbonate से बना होता है और इसका यूज दो चीज़ें आपको याद रखनी है अलग लग different type of glass से सबसे पहला तो कौन सा काच किससे बना होता है और उसका क्या यूज है यहां से आपके exam में प्रस्ण बनते हैं तो याद रखेंगे जो flint काच है वो किससे बना हो this is made up of tungsten tungsten का use क्यों कि आ जाता है क्योंकि tungsten जो होता है वो सबसे ज़्यादा इसका melting point जो होता है सबसे ज़्यादा हाई होता है कि इसका tungsten का और इसका melting point दोस्तों लगबग 4000 degree Celsius के आसपास होता है आपने याद रखना है तो electric bulb में दोस्तों gas कौन सी बढ़ी जाती है याद रखें यह किसे potassium carbonate से बना होता है इसका use कहां पर करता है बिजली के बलब में camera का जो lens होता है जो भी camera होता है ना camera का यह जो देख रहा है लेंस जो बना हुआ है यह camera का lens भी किस से बना होता है यह आपके flint glass और very very important कई बार पूछा गया exam में camera का lens टेली scope जो होता है टेली scope का lens वह किससे बना होता है किस कांच से तो वह flint कांच से बना होता है आपने याद रखनी है अब चलता है हम लोग दोस्तों अगले fact की तरफ अगले fact को देखते हैं जो अगला fact है हमारा याद रखेंगे crooks glass यह glass का अगला टाईप है crooks glass यह किससे बना होता है तो serum oxide और silica ईलसे यानि हेड़ देखे हैं और कला है इसका मेंडिय년 ही क्या होता है हर रोटी रॉटी मुत जो ब्रेड की इसके लिए कच्चा माल-वेट है जैसे मानने के चलिए पिज्या है तो उसके लिए कच्च्चा माल क्या is मतलब मक्का है जबना होते हैं ख्रूक्स ग्लाट और किससे सीलिका से मिल बना होता है और इसका यूज कहां पर होता है तो जो गोगल्स होता है जो चस्मा होता है चस्मे में जो काँच यूज किया जाता है जो भी आप चस्मा पहनते हैं नॉर्मल जो गोगल्स आप पहनते हैं उसमें जो यूज किया जाता है काँच वो कौन सा गलास होता है वो क्रूक्स गलास होता है आप याद रखेंगे जो सामा सामानिय गोगल्स होते हैं उसमें जो कांच यूज किया जाता है वो कौन सा कांच होता है क्रूक्स ग्लास होता है लेकिन जो जब हम लोग जो लैंस वाला चस्मा होता है जो आख के लिए होता है जो आख वाला चस्मा जिसमें की लैंस होता है याद रखेंगा उसके लिए अल फेटे मारे क्राउन ग्लास से मिल और किससे से मिल और बना होता है। तो तैयार करते हैं यहां वो कहां पर होता है lenses of eyeglasses अब जो lens वाला जो चस्मा होता है जैसे आख में आख का lens जब खराब हो जाता है तो उसमें हम लोग पढ़ते हैं जब myopia होता है तो हम लोग concave lens वाला चस्मा लगाते हैं जब myopia होता है तो concave lens वाला लगाते हैं और जब hypermetropia होता है यानि कि जब हम वहां पर जो बनता है वह किस से बनता है वह हमारा इस crown glass से बनता है आपने याद रखियेगा जो crown glass होता है crown glass का जो lens वाले चस्मे होते हैं उसको बनाने में यूस किया जाता है च्रीक है तो चलता है हम लोग अगले fact की तरफ हमारा quartz glass बहुत important दोस्तों कई बार यहां से भी प्रस्ट ने पूछा गया है this is also called silica glass सबसे पहला पॉइंट को यहां पर यह याद रखेंगे इसी quartz glass को ही silica glass भी कहा जाता है क्योंकि it is obtained by melting silica and ultraviolet rays emerged out through it यानि कि quartz glass जो है silica glass भी कहा जाता है क्योंकि यह silica पिघलने से प्राप्त होते और इसके माध्यम से पराबैगनी किरने निकलती है यानि कि यह जो quartz glass है यह silica को ही पिघला कर तैयार किया जाता है और याद रखेंगे इसका यूज कहां पर होता है ultraviolet lamp valuable में और कहां पर होता है container of chemical reagents में यानि जो रासाइनिक अभी करमकों में जो या प्रियोग शाला में जो यूज किया जाता है वहां पर उसके जो containers होता है ना उन containers को बनाने में इस quartz glass का यूज किया जाता है ताप इससे भी याद रखेंगे यहां पर सबसे पहरा चीज याद रखना है आपको silica glass किसे कहा जाता है कई बार पूछा जाता है जो ultraviolet यानि पराबैगनी किरन वाले जो lamp होते हैं उसका मतलब उसे बनाने में किस glass का यूज किया जाता है या उसमें याद रखना है quartz glass का यूज किया जाता है कई बार ऐस पूछा जाता है किस प्रकार के कांच को silica को पिघला कर बनाया जाता है दोस्तों याद रखेंगे quartz glass को silica को पिघला कर बनाया जाता है अब देखिए यह जो ultraviolet rays वाला lamp है और इसका यूद जनरली कहां पर होता है ना swimming pool में देखते हैं पानी जो blue color का नजर आता है कहते है ना blue है पानी पानी तो यह जो blue पानी है ना यह यह किसके कारण होता है तो उसके अंदर क्या होती है अल्ट्रा वाइलेट लेंप से लगी होती है और वहां से blue मतलब कैसी बैगनी करना निकलती हो रहती है जिसके कारण हमें क्या होता है यह जो पानी है वो कैसा नजर आता ह ब्लू नज़र आता, एक्चुली में ये पानी ब्लू होता नहीं है, और ना ही इसमें कोई ब्लू कलर का रंग वगरा नहीं मिलाया जाता, बलकि इसके अंदर से क्या होती है, इसके अंदर कई सारे पड़ा बेगनी, मतलब अल्ट्रा वाइलेट वाली लेंप लगी होती है, जिसके कारण ये क्या होता हमां ऐसा नजर आता है दोस्तों हम लोग चलते हैं अगर दोस्तों मजा हरा है आप लोगों को आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए चैकने जून आज ज़ादा लाइक सेर करेंगे आपको अगला वीडियो आप इस टॉपिक पे लाईए है ना तो अभी मैं ज्यादा जो maximum टॉपिक लूँगा वो physics और chemistry का टॉपिक लूँगा क्योंकि बायो actually 11 वजे वाले class में मैं पढ़ा रहा हूं उसके बाद फिर बायो के जो टॉपिक्स हैं उसके उपर मैं लाऊंगा लेकिन अभी जो maximum topics होगे वो मैं कोसिस करूँगा कि physics और chemistry के टॉपिक तो आप लोग comment में suggest जरूर किजिए कि सर इस topic पे आपको वीडियो लाना है अगला ठीक है तो laboratory equipments में laboratory equipments बनाने में और pharmaceutical containers जो होते हैं उसको बनाने में भी इसका यूज किया जाता है यानि कि barium silicate और sodium silicate से बना है और इसका यूज कहाँ पर प्रियोग साला उपकर रहा है और दवा यानि दवा जिसमें आती है जो देखते हैं medicine कब सिरफ वो सब जिस कांच में आता है उसी में उसको किस कांच से बनाया जाता है वह पायरेक्स ग्लास से निर्मित होता है आपने ये चीज़ याद रखनी है ठीक है न हम लोग चलते हैं दोस्तों अगले फैक्ट की तरफ अगला फैक्ट है हमारा खाजास की बात करते हैं ये इंप्टेल का ग्लास है विच टरंश ब्लाक इन जार्प σानिंग लाइट थस सच गलासे देखिए यहां से तीन से चार प्रस्टन आपके बनते हैं सबसे पहला फोटो क्रोमेटिक ग्लास है कि यह एक विसेज प्रकार का ग्लास होता है जो कि तेज चमकने वाली रोशनी में काला हो जाता है इस तरह के चस्मे का उप्योग प्रकास रखचा कर आखों के रेलेवर की रूप में किया जाता है और इस तरह का उप्योग आखों में लेंस और चस्मे बनाने में किया जाता है और यह बना किस से होता है यह बना होता याद रखेंगे silver chloride से बना होता है तो सबसे important ये person की जो photogramatic glass होता है इसका क्या nature है तो इस पर क्या होता है जैसे sunlight ऐसे glass पर पढ़ता है तो वो क्या करता है अपना color change कर लाता है जैसे देखिए ये जो person इसने चस्मा लगाया हुआ है ये normal मतलब condition जब light नहीं होगा तो चस्मा ऐसा ही दिखेगा तो लेकिन जैसे sunlight पढ़ेगा तो ये जो color होता है इसका color क्या हो जा रहा है इसका color dark हो जा रहा है sunlight के पढ़ते ही और ये इसका reason क्या होता है जैसे ही इसके उपर पढ़ता है पढ़ता जाता है तो वो अपना color क्या करता रहता है चेंज करता रहता है जैसे जैसे race की मातरा बढ़ती जाएगी वैसे वैसे उसका color भी देखिए क्या हो रहा है या पर देखे color भी उसका increase होता जा रहा है clear point और यह किस से बना हुआ है तो याद रखेंगे यह silver chloride से बना हुआ है agcl2 जिसे हम लोग बोलते हैं और इसी silver chloride को दोस्तो याद रखेंगे horn silver भी कहा जाता है कई बार पूछा जाते है horn silver को किसे कहा जाता है ति याद रखेंगे agcl2 silver chloride को यह horn silver कहते हैं और यह जो horn silver एक होता है german silver एक होता है जर्मन सिल्वर याद रखेंगे जो जर्मन सिल्वर होता है इसमें सिल्वर नहीं होता ये किस से किस से मिलकर बनता है कॉपर जिंक और निकल इस तीनों से मिलकर बनता है जर्मन सिल्वर जिसमें के एक्चुली में सिल्वर होता ही नहीं है तो जर्मन सिल्वर से भी कई बार exam में प्रशन पूछा जाता है इसी तरह silver की कुछ और component है दोस्तों जैसे silver iodide है silver nitrate है इसी तरह याद रखेंगे silver bromide है इन सभी का भी use याद रखेंगे कई बार exam में प्रशन बनते हैं जो silver iodide है इसका use कहां पर होता है तो artificial rain यानि कृत्रिम वर्सा में जो artificial rain होता है उसमें यूज किया जाता है silver iodide का जो silver nitrate है इसका use दोस्तों vote की ink में करते हैं याद रखेंगे जो vote की ink होती है जिसे indelible ink बोलते हैं उसमें किसका use करता है silver nitrate का और silver bromide का use दोस्तों करता है किसमें photography में जो photography होती है उसमें silver bromide का use किया जाता है ये सारे facts याद रखेंगे सारे के सारे facts दोस्तों बहुत ही ज़्यादा important है आपके examination point कई बार यहाँ से exam में प्रशन पूछे गए हैं तो चलते हैं हम लोग दोस्तों और याद रखेंगे silver का जो atomic number होता है वो कितना होता है 47 अगले fact की तरफ चलते हैं हम लोग तो अब देखिए यहाँ से प्रशन पूछा जाता है color of glasses से कि क्या जो green color होता है वो किसके कारण होता है या ruby red किसके कारण होता है peacock blue किसके कारण होता है red किसके कारण होता है ब्राउनिस ब्लैक के करान होता है अलग- inventory के जो आप काँच को देखते हैं उसमें उस रंग के लिए अलग-अलग प्रकार के compound को मिलाया जाता है तो आपको यहाँ पर जो保टन्ट है आपको उसे आद रखना है जैसे आपको सबसे deep blue very very important कई बार एक्जाम में पूछा गिया deep blue जो होता है उसके लिए क्या मिलाया जाता है cobalt oxide सबसे पहली बात दूसरा याद रखेंगे green green के लिए क्या मिलाया जाता है sodium chromate या ferrous oxide ये भी हमारे लिए काफी important है जो orange red है ये selenium oxide इसमें मिला जाता है उतना जादा महत्तपूर नहीं है यहाँ पर याद रखेंगे जो ruby red है फिर ये बहुत जादा important है इसमें क्या मिला जाता है gold chloride या purple of cassius उसके बाद याद रखेंगे जो glitter red होता है उसके लिए cuprous oxide और cadmium sulfide मिलाया जाता है ये सारे क्या है compound है इसी को मिला कर कांच का अलग अलग रंग बना जाता है ये भी हमारे लिए बहुत important है ठीक है न और ये जाद रखेंगे magneze dioxide इससे blue to light orange color बनाया जाता है cuprous salt very very important red color जो कांच का होता है वो कैसे तयार किया जाता है क्योप्रस salt को मिला कर तयार करते हैं इसके बाद cadmium sulfide से yellow like lemon जो lemon का जो जैसा yellow होता है वैसा yellow कांच तयार करने के लिए cadmium sulfide मिलाते है और ये last वाला जो देख रहाँ brownness black ये भी हमारे लिए बहुत important है क्या मिला जाता है उसमे क्या मिला जाता है और carbon से आप याद रखेंगे ब्राणिस। क्योंकि carbon का सबसे अच्छा जो नेच्रल सुरूत है क्या है 기 yolan कोल का होता है जह जो original कोल होता है अंत्रा साइड बटह और डावनी होता बूरा ही होता है, तो brown news black याद रखेंगे, उसमें क्या मिला जाता है carbon मिला जाता है तो दोस्तों ये different different color आइप यहाँ से हर exam में आपके railway के exam हो चाहे, SAC के exam हो different different exam में कई बार प्रस्ट यहाँ से पूछे गये हैं तो दोस्तों आज की मतलब एपिसोड में जो हमारा था यहीं तक रखते हैं हम लोग ग्लास से इतने ही important facts पूछे जाते हैं आपके exam में और दोस्तों अगर आप लोगों को मतलब यह जितने भी facts मैं बता रहा हूं सारे facts आप देख कर जाएंगे एक भी आपके सवाल ग्लास से related सवाल आपके छूटने वाले नहीं है exam में ठीक है ना बागी दोस्तों हम लोग अगली class के अंदर अगले episode में मिलते हैं नए मतलब topic के साथ मिलेंगे आप लोग अपने topics के बारे में comment में जरूर suggestion दीजे और दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप लोगों को ये भी आपको बताना है तो दोस्तों अगर आप लोगों को मज़ा आ रहा है तो वीडियो को like करेंगे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share करेंगे और जितने भी नए चात्र हैं वो हमारे चैनल को subscribe भी करेंगे तो दोस्तों मिलते हैं हम लोग to the point के अगले एपिसोड में एक नए topic के साथ और उससे related facts के साथ तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहिए and have a good day झाल के साथ नए लोग पे एक लुख ऑप लोग और जाप हमारे लोग और जाप लोग to the the